आज हम बुंदी राइता बनाएंगे उसके लिए में चीजों की ज़रूरत है आदा किलों हमने दहीं लिया है आदा कब दूख लेंगे अगर दहीं खटा हो तो डालेंगे बुंदी चार टेबल स्पून ये बिना नमक के है एक टी स्पून चीनी वन फोर टी स्पून काला नमक एक टी स्पून रोस्टेट जीरा पाउडर वन फोर टी स्पून काली मिश्ट पाउडर और आदा टी स्पून नमक तो सबसे पहले दहीं को फेंट कर बिल्कुल स्मूध बना लेंगे तो दही हमारा स्मूद हो गया है अब इसमें डालते हैं बूंदी साथ ही में डाल देंगे रोस्टेट जीरा पाउडर काली मिर्च पाउडर काला नमक किसी हुई चीनी और सफेद नमक अब सब चीज़ें अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे स्टर करके और बूंदी हमने सुखी रखी है आप चाहें तो इसको पानी में भीगो कर उसके बाद में पानी निचोड़कर इसको डाल सकते हैं थोड़ा सा दही हमारा कटा है तो दूर भी डाल देते हैं और फिर अच्छी तरसे इसको मिक्स कर लेंगे अब चीनी और नमक दोनों चेक कर लेते हैं और लगता है थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा काला नमक हमें डालना पड़ेगा तो यह हमने डाल दी इसमें पिसी चीनी और यह काला नमक अब अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेते हैं तो अच्छी तरह से मिक्स करके इसको सरिंग बोल में डालें और आप इसको गार्निश कर सकते हैं थोड़े से हरे धनिया के साथ में या थोड़ा भूना जी रहा है उसक प्लेन रखेंगे और इस डिश को इस बूंदी राइता को आप चावल के साथ में खा सकते हैं या खाने में एससाइड डिश यूज़ कर सकते हैं तो यह रही हमारी आज की रेसेपी बूंदी राइता काफी आसान है बनाना जरूर बनाएं हमें अपना फीड़बैक दें हमार चैनल को सब्सक्राइब भी करें थैंक्स वर वाचिंग एव नाइस देग